हाई वेवन वेलकम तु स्टडी स्प्रिंग और यह अपना 64 विडियो है पॉलिटी 1000 MCQs के लिए जिसमें आज हम लोग फिर से सुब्रीम कोट और उससे रिलेटेड जो डायरेक्ट पूछे जाने वाले MCQs है उसको सॉल्ब करेंगे तो before to begin अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और most expected MCQs के सिरीज को आप विजिट कर सकते हैं हमारे description से वो आपके examination point of view से काफ़ important है अगर आप यहाँ सारे exam की त्यारी कर रहे हैं तो चलते हैं अपने MCQs के तरफ तहला question है सरवचे नहाले के अधिकार छेत्र में प्रिदी करने का अधिकार किसे है काफ़ important question आपके exam में direct question पुछे जाते हैं क्योंकि Supreme Court जो है हमारे ethics court जो है उसका अधिकार छेत्र है उसके अधिकार छेत्र को अगर कम या ज्यादा करना हो तो कौन कर सकता है क्या वो सरवचे नहाल होता है कि सरवचे नहाले के मुखे नहादी इसकी न्यूपती राष्टपती के थ्रू होती है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम यहां इसलिए आता है क्योंकि जब ब्रीधी करने के बात आती है तो direct हमारा जो ध्यान है वो जाता है राष्टपती के तरफ क्योंकि यह ब्रीधी जो करते हैं ये नियूपती करते हैं सर्वोच नयाले के मुखे नयदेश की राष्टपती तो ब्रिधी करने का भी अधिकार राष्टपती के पास ही होना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है जब तक संसत नहीं चाहेगी तब तक सर्वोच नयाले के अधिकार चित में ब्रिधी नह ही हो सकता है तो राइट एंसर आपका गव हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन देखते हैं सर्वोच नयाले दोरा घोसित नेड़ने या आदेश भारत के राज़े छेतर के भीतर किन नयालों के लिए आवोसे गर्युप समाने होता है 我的 हएं और परिम कोर्ण से ठीक है उचेतम नयायाले के तरफ से आज से जो प्वास्कू सोगा वो थोड़ा सा चेंज होकर किया गा तो एपक्स कोड्स की तरफ से अگर कुछ चेंजेस कि जाएगा तो क्या वो उच्छ नयायाले के लिए क्यों मानने होगा क्या वो जीला नयायाले के लिए मानने होगा मुंसिफ नयायाले के लिए हो या सभी के लिए सब्सक्राइब जाएगा सब्सक्राइब कि वह अपेक्स है, सबसे सर्वोच्य है, इसलिए उसके आदेश का पालन करना सारे नियायालियों की एक ड्यूटी है, तो राइट एंसर गवा हो जाएगा, नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं हम लोग, सर्वोच्य नियाले की पहली महिला नियाधीस कौन थी? important question है आपके लिए, यह सब question जो है, वो direct exam में आते हैं, यहाँ पे बस केवल रटना है हम लोगों को, और इसके बाद और कुछ करना ही नहीं है, तो आपको वो सारे content भी दिये जाते हैं, जो आपको रटने वाले होते हैं, वो content भी दिये जाते हैं, जो आपको practice करवाता है, तो आप इसको जैसे बार-बार revise कीजेगा, यह आपके memory में जाके set हो जाएगा, फिड़ आप इसको कभी भूल नहीं पाईएगा, बाकी explanation के लिए हम लोग है, खुद explain करते हैं इसको, इसका right answer आपका मीरा साहिफ फातिमा वीबी है, सर्वोची नयाले की पहली महिला जो न्या वर्षी हो चुका है क्योंकि यहाँ पे जो कारे होते हैं, वो English में होते हैं, तो सर्वोची नयाले में जो कारे होगा, वो क्या English में होगा, या Hindi में होगा, यह पूछना होता है, यह question में पूछा क्या है आप से, तो इसका right answer होगा, वो आपका हो जाएगा Hindi और अंग्रेज कुछा जाकता है जब भी चाहे तो चेंज करके एक्जा में कुछा जाक्ता है कभी से हाईट से कभी ये डानेक्ट एक्जाम में पूछ लिया जाते हैं तो हाइट का एंसर आप कमेंट बॉक्स में कीजिए क्योंकि आपके लिए कुछ में कुछ होमवर्क तो होना चाहिए अगर आप ये दस मिनेट का वीडियो रोज देखते हैं तो एक होमवर्क ज़रूर कर लिया और ये अगर ये देश के सरवधिक ऊचाहिख पर इस्सित्त मददान केंद्र है और ये कहां इस्तित है और इसकी ऊचाहिख इतनी है ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट किजिए, नेक्स्ड क्वस्च लेखते हैं देश के किस संसधियन इर्वाजन छेतर का सीमा नौ संसध नो नोसम Nahi वाजियों से जाकर इंपोर्टेनल है प्रेविये से नहीं हमें वहां से आपी प्रेविये से आ सकते हैं कैसे लिषम करने सत्कॉंपर्पूर्ण सत्प्रdar ही सत्मार ना तो कहां नगौर जो राजस्थान में है संसद्य विशेशा अधिकार के मामले में अंतिम निर्ने किसका होता है तो जो संसद्य का विशेशा अधिकार होगा जिसपे केवल संसद्य जो है वो लास्ट डिसीजन होता है उसका तो उसमें जो उसका विषयशा दीकार होता है वो सोयम संसत के पास ही होता है जैसे सदस्यों का स्थान रेक्ती सरे रेलेटेट अगर कोई मैटर आता है तो इसमें special पावर होता है वो हमारे लोगसभा के अध्यक्श के उपड़ होता है ठेके उनके पास होता है तो वो केवल संसत के पास ही होता है तो यहाँ पे अंतिम निर्णे उसका खुद होता है अगर वो उसका विशेशाधिकार का मामला है तो अधरवाई जो सर्गोचे ने आले जा सकता है जो भी सदस्य को यहाँ पर प्रॉब्लम होतो नेक्स कोस्चन देखते हैं आम लोग गनेश वाशुदेव पहले अध्यक्ष थे पहले उपाद्यक्ष कोन थे लोगसभा के एक कोस्चन का एंसर आपको मिल गया कि लोगसभा के जो पहले अध्यक्ष थे वो जीवी मावलंकर थे गनेश वाशुदेव मावलंकर ठीक है आपक है आपका right answer घौ हो जाएगा वो लोकसभा के पहले उपाध्यक्सते इसको याद करके रखने हैं हम लोगों को यह सब exam में direct पुछे जाने वाले question है next question देखते हैं लोकसभा का सची हो सची वाले किसके देखरेक में कार्ज करता है लोकसभा में सची वाले भी होता है आप question अभी जो मंत्री है उनका नाम आप comment box में comment कीजिए क्योंकि यह सारे चीज आपके लिए important है अगर आप current से जुड़े हुए है प्लस आपके पास factual data है तो exam में question छूटने का chance बहुत कम होते हैं और इस channel का motto भी वही है कि आपको सारे content free of questions दिये जाए जो एक paid course में मिलता है त question देखते हैं संविधान के रुसार राजेपाल पदपर नियुक्ति के लिए क्या हरता है होनी चाहिए काफे important अब हम लोग राजेपाल चैप्टर पर भी पहुंच गया है यह आपका राजेपाल सा related कुछ MCQ जब solve करेंगे इसने हम लोग हम लोगोंने Supreme Court chapter को clear कर लिया है ज सदसेने हो या किसी लाब के पदपर नहीं हो पहले option में थोड़ा सा controversy है कि भारत का नागरिक होगा तो क्या वो जन्म से होगा या अगर वो यहां की नागरिकता को गरहन किया है तो भी वो राजेपाल के post के लिए eligible है या नहीं यह mention नहीं किया गया है ठीक है क्योंकि यहां किसी राजेविधान मनमित का सदसे नहीं हो यह भी सही है और वो किसी लाब के पदपर नहीं हो तब ही वो राजेपाल गवर्णर के लिए eligible हो सकते है राइट इंसर आपका हो जाएगा ठीक है तो इसका राइट इंसर आपका सभी हो जाएगा तो friends यह था आज के वीडियो क सब्सक्राइब किया है तो आज के वीडियो के लिए इतना ही friends लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को सेर कीजी और जितना हो सके अपने friends के साथ इसको सेर करके और आप मेरा help कीजिए क्यों